ही गाईस इस शेहँ परियार एंडेयर वचिंग परियार डौक केनल फ्रेंस आज हम बात करचे सब्से फहमा दॉट्स ब्रेंड के बारे में महीं मैं बात कर रहा हूं जर्मा से अफ़र्ट ब्रीट के बारे में एट आक्स ब्रीट इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा ट्रेंडिक में चल रही है सो गाइस अगर आप लोग इस ब्रीट को पर्चिस करना चाहते हैं तो आप वीडियो के एंड तक बने रहना आपको इस वीडियो में इन पपी के बारे में complete information दिस आईगी मैं आपको इस वीडियो में इनके mother father की photos बें दिखा दूँगा जिससे आप लोग इन puppies की quality का estimation लगा सकते हैं कि आगे चलके इन puppies की quality कैसी बनेगी सो फ्रेंड्स आप लोग quality देख सकते हैं puppies की काफी अच्छी quality है और इनके mother father की quality काफी अच्छी है puppy heavy worn होने के साथ काफी healthy भी है आप देख सकते हैं जो quality है वो आपके सामने है यह double coat में है अगर आप लोग एक अच्छा guard dog purchase करना चाहते हैं तो आप लोग इस dogs breed को purchase कर सकते हैं क्योंकि आपको इस dogs breed में हर एक quality मिलेगी जो की एक अच्छी guard dog में होना चाहिए और यह puppy double coat में ह आपको इसके coat को maintain करना पड़ेगा, setting के time इस dogs breed को काफी ज़्यादा hair fall होता है आपको घर में जगे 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 hair देखने के लिए मिलेंगे तो इन सबसे बचने के लिए अगर आप लोग इन dogs की daily grooming करें तो काफी अच्छा रहेगा Friends A dogs breed बहुती intelligent होती है और high energy बाले dogs होते हैं इसलिए इस dogs breed का use आर्मी बर्क और police बर्क में किया जाता है इस dogs breed की sense of smell बहुती जवरदस्त होती है आप लोग इने सुबह साम बोकिश शाषत physical exercise भी कराएं जर्मा सेफर्ट फर्स्ट टाइम ओनर के लिए बहुती अच्छी breed है आप लोग इने पर्चेस कर सकते हैं जर्मा सेफर्ट कभी भी अपने ओनर और फेमली को दोका नहीं देते यह अपने ओनर और फेमली के प्रतिक बहुती वफादार होते हैं फ्रेंड्स अगर आप लोग मेरी चनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज मेरी चनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरू प्रेस करें जिससे मिले आपको मेरी हर वीडियो का नॉटिफिकेशन सबसे पहले और फ्रेंड्स मैं आपको यह आपको यह पर क्वालिटी ब्रियूट के साथ विश्वास भी देता हूं तो चले फ्रेंड्स मैं आपको इसकी एज, प्राइज और लोकेशन के बारे में बता देता हूं फ्रेंड्स अगर इनके एज की बात करें तो इनकी जो एज है वो है तीज दिन यानि की वन मन्त ओल्ड पपी है यह only male puppy ही सेल के लिए available है, female puppy नहीं है दोस्तों अगर इनके location की बारे मीं बात करें तो इनकी जो location है जुणुणु राजस्तान से जी दोस्तों इनकी location जुणुणु राजस्तान से है अगर आप लोग जुणु राजस्तान के आसपास से बिलॉंग करते हैं तो आप वहाँ पर डारेक्ट बिजिट करके इन पपी को पर्चिस कर सकते हैं क्योंकि आप पर डिलेवरी एविलेवल नहीं है और आप लोग डिलेवरी चक्कर मेंना पड़ें क्योंकि ज्यादा तरह फ्रोड डिलेवरी में ही होता है फ्रेंट्स अगरिंगे प्राइस की बात करें तो इनका जो प्राइस अब वो है 10,000 रुपए यानि की 10,000 बैसे प्राइस फिक्स भी नहीं प्राइस थोड़ा बहुत कम हो जाएगा सेलर जो थोड़ा बहुत प्राइस कम कर देंगे तो आप लोग मुझे उसकी फोटो वीडियो और उसकी डेटेल मेरे वाटस अप नॉमबर पर सेंट कर दीजे आपको मेरा वाटस अप नॉमबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से एविलेवल हो जाएगा आई होप आपको वीडियो पसंद आयोगी अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीस लाइक कमेंट जरू कीजिए दोस्तों वीडियो कंप्लीट देखने के लिए थैंकिए सो मच देखते रही आपका अपना फैबरेट चैनल पर हाट डॉक करन मिलते हैं नेस्ट वीडियो में नेस्ट ब्रीट के साथ तब तक लिए बाए बाए इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के